हेलो फ्रेंट्स, वेलकम चो इंप लोगोसीज एजूकेशनल कंसर्टेंसी देरादून, आज का जो हमारा वीडियो है वो बांगर उनिवस्टी, यूके पे बेजड है, बांगर उनिवस्टी यूके की एंट्री रुक्वार्मेंट्स क्या है, कौन कौन से कोर्सेज है, जो आ कारे में जानने के लिए आज का वीडियो आप जरूर देखिएगा, वीडियो सुरू करने से पहले, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, कि प्लीज, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक, शेयर करना मत भूलेगा, और सबसे इंपर्टन चीज है, आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है, और मैं परसनली जो कमेंट्स हैं, उनको रिप्लाइ करने की कोशिस करता हूँ, जितने भी मेरे से हो सकते हैं, तो आईजे सुरू करते हैं आज का वीडियो, वट्स स्पेशल अबाउट बांगर यूनिश्टी, बांगर यूनिश्ट जो है, वो है, that it is achieved very good reputation among the students as far as teaching is concerned, teaching के हिसाब से ये यूनिश्टी आपकी best है, इसको gold award मिला है, from national teaching excellence framework, तो ये वज़ा है कि ये बाकी यूनिश्टी से, बांगर जो है, एकदम से अलग हो जाता है, और top यूनिश्टी के रैंकिंग में अगर आप इसे देखे हैं, तो it comes in between 601 to 650, जो QS Global World Rankings है, तो उसमें अच्छी खासी इसके रैंक, बांगर इनिश्टी की मिलती है, दूसरी चीज, कि बांगर इनिश्टी में कौन कौन से courses आपके पास available है, दोनों ही तरह के courses है, graduation और post-graduation, सारी fields, लगबग चाहे आप engineering का है, medical sciences का है, या फिर management से related business है, hospitality है, tourism ह सारे fields आपके पास, graduation और post-graduation इसके लिए आपको इसमें मिलेंगे, entry requirements क्या है, 55%, अगर आपके पास है, either in plus 2, या फिर graduation में, तो you are eligible to apply in Bangar University, as far as fees is concerned, तो under-graduation level के लिए 14,000 to 16,000, pound इसकी fees आपके लगीगी, वो variation है courses पे कि कौन सा course आप आप कर रहे हैं, और post-graduate level, अगर आप taught courses में बात करते हैं, तो 15 से 17,000, pound इसमें हैं, और research-based post-graduation course अगर आप कर रहे हैं, तो 15 से 18,000, pound पर year इसकी आपकी fees होती है, वो भी courses जो होते हैं, वो इसमें variations में लेता है, English requirement test कौन सा आपको देना होगा, तो ILETS है, 6 with no band less than 5.5, acceptable है, और alternative English test में इसमे variety of English language आपके पास मिलेगा, जूलूंगो, ये accept करते हैं, और साथ ही साथ, इसमें pre English requirement है, अगर आपके score कम है, फिर भी आप apply कर रहे हैं, तो इनके पास इंग्लिस का course है, जिसमें आप जाके, इसमें बात में वहाँ पे पर सकते हैं, अगर आप भी Bangar University में apply करना चाहते हैं, पर January 21 intake, तो जो यहाँ पर email और WhatsApp नंबर आपको flash हो रहा है, उसमें आप अपने documents, हमें जल्दी से जल्दी, email ये WhatsApp करिए, हम आपको तुरंद reply देंगे, और हमें आपके जो documents के requirement है, वह है 10th, 12th और graduation के mark sheet, अगर आप post graduation के लिए apply कर रहे हैं, और 10th और 12th के mark sheet, अगर आप bachelor's degree के लिए apply कर रहे हैं, आइलेट्स का अगर आपके पास scorecard है, तो बहुत अच्छा है, तो वो भी आप हमें तुरंद देज दीजे, तो जो आपके numbers flash हो रहे हैं, email हो रहा है, इसमें तुरंद से आप apply करिए, बाकि universities भी, UK की open है for January 21 intake, apart from UK, कोई भी और country, Europe, या फिर major English speaking country, जिसना, Australia, Canada, USA, तो ये सारी countries, अगर आप चाहते हैं apply करना, तो तुरंद हमें आप contact करिए, हमारा contact number flash हो रहा है, तो तुरंद आप हमें contact कर सकते हैं, Thank you very much for watching our video and giving us your precious time, do like, share, comment and please subscribe our channel, thank you very much. Thank you very much.